मूवी में आप लोग देखेंगे कि दो लड़किया एक बड़े से टीवी टावल पर क्लाइंबिंग करने के लिए जाती है लेकिन वहाँ कुछ ऐसा होता है जिसके बाद में वही ट्राइप हो जाती है सो मूवी के स्टार्टिंग में हम यहाँ एक मैरीट कपल को देखते हैं जो रॉक क्लाइंबिंग कर रहे हैं इनके साथ में हंटर नाम की फ्रेंड भी होती है बहुत ही लो सेफटी के साथ में ये लोग क्लाइंबिंग कर रहे होते हैं डैन सेफटी हुक को फसाने के लिए एक की मौत होती है अब 51 वीक्स बीज चुके है बेकी को डैन के खूने का गम अभी तक है वह इस बात से और कम नहीं कर पाई है इस बात कर रहा है कि ढर शुका है और इसी के चलते उस नहीं तक डैन के डैन के घर लोट जाती है घर जाने के बाद में फिर से डैन को कॉल करती है और अब जब कोई जवाब नहीं मिलता तो वो अब सुसाइट करने का ट्राय करती है लेकिन इसी बीच अब उसकी फ्रेंड हंटर का कॉल आ जाता है हंटर उससे लगबग एक साल बाद मिल रही है हंटर से मि अगला दिन होता है तो बेगी कुछ हैसा सोचती है जिसके बाद में वो हंटर के साथ में क्लाइमिक पर जाने के लिए रेडी हो जाती है और वहां पर वो डैन की एसस को भी छोड़ देगी दोनों लोग अब कार से उस टावर की और निकल जाते हैं काफी लंबी सफर से चल 67 टावर जश्ट उनके सामने ही है अब इस राद जब बेकी सो रही होती है तो उसे एक नाइट मेयर आता है लेकिन वो इसे इगनोर करके अपने डेस्टिनेशन पर जाने के लिए रेडी हो जाती है हंटर जो की एक यूट्यूब व्लॉगर है तो वो इस एडवेंचर को भ आगे पैदल ही चल देते हैं टावर के पास में जाते समय दोनों लोग देखती है कि एक एनिमल को कुछ बर्ट मिलकर खार है हंटर इस चीज की पिक ले लेती है और अपने इंस्टाग्राम पर अपलोड करती है इसके बाद में उसे काफी धेर सारे लाइक्स मिलते हैं अब जा सकती लेकिन अब यहां तक आजाने के बाद में हंटर उसे वापस थोड़े ही न जाने देने वाली थी अब हलका सा बेकी को मोटिवेट कर देने के बाद में दोनों लोग इस पुराने बंद पड़े जंग लगे हुए अबेंडेन टावर पर चड़ने के लिए स्टार् होती है अभी तक इन दोनों ने 1000 फीट क्रॉस कर लिया है जो कि आइफिल टावर से भी उपर है यहां से देखने पर पास का टाउन एक ट्वाय सिटी जैसा लग रहा है यहां पर हवा की ताकत और भी जादा तेज होती है यहां तक आ जाने पर अंदर की जो सेड़िया थी हो खतम हो गई थी और अब 200 फीट ऊपर बाहर के सीड़ियों से होते हुए टॉप पर जाना है बेकी तो बहुत ही डरी हुई है लेकिन उसी के पोजित हंटर तो बहुत ही मज़े में और भी उपर जाना जाती है हिम्मत करके बेकी उपर चड़ने लगती है सुनने में यह त इस चैलेंज को भी किसी तरह पार कर लेते हैं अब जब यह दुनों अपनी मंजिल के बेहदी करीब होते हैं तो पहुँचने से पहले हंटर मस्ती करते हुए सीड़ी को हिलाने लगती है हंटर यह फन के लिए करती है लेकिन इसी दवरान एक नट बोल्ट निकल कर गिर जा यह जगा था यह जगर काफी उंची होती है और अपने व्लॉक के लिए हंटर ड्रोन से भी कई सारे सौट्स लेती हैं लेकिन हद तो तब पार होती है जब वह इस ब्लॉक को और भी रिस्की बनाने के लिए बिना सेफटी के नीचे लटक के वीडियो सौट्स लेती हैं अब कुछ देर हो जाने के बाद में अब इनका जब यहां पर काम पूरा हो जाता है तो यह दोनों यहां से निकलने वाली होती है लेकिन किसी उचाहे जिगे पर चड़ने से जएधा उतरने में डर होता है बेकी जैसे ही नीचे सीड़ी पर अपना पैर रखती है तो और वो अपने बेस में से निकल जाती है जिससे बेकी अपने सेफटी रोप के सारे नीचे लटक जाती है हंटर भी बाल बाल नीचे गिरती हुए बची थी और अब इतनी उचाहे पर हंटर रसी को पहले लॉक करके अब बेकी को ऊपर खीच लेती है अब बच तो गई है य उसका बैक छूटकर एंटीने पर अटक गया होता है इसे में पानी और बाकी समान होता है और उसे हिन्हे कैसे लाना है इस भात का भी आईडिया इन्हें नहीं है। साथ यह प्षोट बिलड़ गई होती है अब जैसा कि यहां पर नेटवर्क नहीं आ रहे हैं जिसके बाद साथ में हंटर एक आइडिया लगाती है कि अगर फोन को रस्ती से बांग कर नीचे लटका दिया जाए तो साइद नेटवर्क्स आ जाएंगे वो अपने इंस्टाग्राम पर हेल्प की पोस्ट डालती है और जब नेटवर्क्स मिलेगा तो यह पोस्ट आटोमेटिक अपलोड हो जाएगे वो ऐसा करने की कोसिस करती तो हैं लेकिन यहां पर यह काम नहीं बन पाता अब इसके बाद में वो आइडिया लगाती है कि अगर फोन को जूते में रखकर नीचे फेक आ जाए तो जरूर कोई बात बन जाएगे साथ-साथ में अब यहां पर यह भी डर होता है कि अगर फोन नीचे गिरेगा तो तूट भी सकता है और साहर इसी को बचाने के लिए यह लोग जूते का यूज़ कर रहे हैं अब जैसा कि यह इनकी लाश्ट होप थी तो दोनों लोग ऐसा ही करती है अब फोन तो नीचे फेक देती हैं जिसके बाद ने अब इंतजार करन के लावा इनके पास में कोई और दूसरा रास्ता नहीं है अब कुछ दिर बाद में टावर के पास में कुछ दोरी पर इन्हें कोई आदमी देखता है वो इससे हल्प मंगते हुए यह दोनों साउट करती हैं लेकिन कोई भी फायदा यहां पर नहीं होता इन दोनों का अग के पास में आकर उनकी कार चुरा ले जाते हैं यह दोनों के साथ में हुई है यह दोनों ने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था अब किसी तरह यह दोनों यह रात गुजार लेते हैं और अगला दिन होता है इन्हें भूक और प्यास भी लगने लगी है जिसके क्राइब कर दरी शराएं निया उस बिल जाता है वहतまだ रूत वह पहली सेल्फी स्टिक निकालती है और उसे स्टिक के ज़रिये पहले बैकक को रोप में टांग देती हैं वह को आइसेरी पकड़ पाना मुस्किल था इसलिए हंटर रोप को कोद पकड़ने कर डिसाइड करते तेजी से कूदने के बाद हंटर फिर रोप पकड़ लेती है और फिर रोप के सारे उपर जाने लगती है अब अचानक से हंटर के पकड़ यहां पर छोटती है और वो नीचे गिरने लगती है बेकी को लगता है कि साइध हंटर नीचे गिर गई लेकिन उसने रस्ती पकड़ थी उसके सिर्फ हाथ छिले थे और बाद में बिकी हंटर को ऊपर खीचने लगती है उपर आने के बाद में बिकी बैक से पानी निकालकर पीती है इसके बाद में वो एक पेपर निकालकर उस पर एक हेल्प नोट लिखती है और इसे ड्रोन पर लगाकर नीचे बेज़ देती ह वो ड्रोन को कुछ दूर उडाती है लेकिन ड्रोन में लो बैटरी होने के करण ड्रोन को वापस लाना पड़ता है अब ये दिन भी बीच जाता है और रात हो जाती है आज की रात बेकी के लिए बहुत ही डराऊनी है उसे कई नाइट मेर्स आते हैं लेकिन उपर की फ्लैस लाइट को देखते हैं वक्त बेकी को कुछ आइडिया आता है अब जब सुबह हो जाती है तो हंटर बेकी को मोटिवेट करके वहाँ जो लाइट लगी हुई थी उपर चड़के वहाँ पर ड्रोन को चार्ज करने को कहती है बेकी पूरी हिम्मत और मेनत करके टावर के उपर जाने का ट्राई करती है अब जब वो उपर चड़ रही होती है तो यहां से नीचे की और देख पाना हर किसी के बसकी बात नहीं है बेकी के उपर पहुँच जाने के बाद में वो उपर की लगी हुई लाइट को खोलती है और उसमें ड्रोन का चार्जर लगा कर चार्ज करने की कोसिज करती है मगर charger socket से चोटा पड़ रहा था जिससे बेकी उसमें अपने ring डाल देती है और बाद में ड्रोन चार्ज होने लगता है ड्रोन के चार्ज होते वक्त कुछ समय लगने वाला था बेकी ऐसे ही पोल को पकड़ के लटकी होती है मगर तभी बार-बार पास के बड्स आकर उस पर हमला करने लगते है काफी देर के श्ट्रकल के बाद ने अब ड्रोन चार्ज हो जाता है लेकिन बड्स के लास्ट बार हमला करने पर बेकी के पास में जो बैक था वो नीचे गिर जाता है बेकी उसे छोड़ कर अब नीचे आ जाती है अब इसके बाद में फिर से वो ड्रोन पर रेस्क्यू नोट लिकर उसे उड़ा देती है ड्रोन उडते होए मोटल की तरफ जा रहा होता है लेकिन इतने में एक ट्रक वाला ड्रोन से टकरा जाता है और बेकी की लाश्ट उम्मीद यहाँ पर जो थी वो भी ड्रोन के साथ में टूड जाती है गाईज अभी तक बेकी की तरह आपको भी लग रहा होगा कि हंटर उसी के साथ है लेकिन पिछली बार जब चड़ते वक्त हंटर से रोब छूटा था तो वो वही नीचे हंटीना पर गिर के मर गई थी बेकी ने सिर्फ बैग की उपर खीचा था मगर बेकी यह एकसेप्ट नहीं कर रहे कि हंटर मर गई इस बात से बेकी को बहुत ही निरासा होती है वो लाश्ट बार अपने डैट के लिए एक मैसेज रिकॉर्ड करती है जिसमें वो कहती है कि वो उनसे बहुत प्यार करती है इस तरफ उसके डैट भी कई बार उसे कॉल करने का ट्राइ कर रहे थे अब रात में बेकी तुफान का सामना करते हुए किसी तरह ये पल गुजार लेती है और अगला दिन जब होता है तो बेकी की आँख खुलने पर वो देखती है कि वही बर्ड उसकी चोट को खा रहा है मगर बेकी अब उटके बर्ड के गर्दन को पकड़ कर उसे मार देती है वो उसे बुरी तरह से मार देती है इसके बाद ने बेकी अब उसे के मास को खा के आगे सर्वाइव कर भाती है अब इन सब के बाद में बेकी के मन में एक आइडिया आता है वो नीचे हंटर के पास एंटीना पर जाने कर डिसाइड करती है वो रसी पर ल Lieutenant पर जाने के कोसिस करती है और अखिरकार कुछ कोसिसों के बाद में वो एंटीना पर अब आ गई होती है यहाँ बिकी के पास अब लास्ट प्लाइन बचा होता है वो अपने फोन पर डैट को हेल्प का मैसेज सेंड करके उसके पास में जूता था उसके अंदर फोन डालके फिर बाद में यह जूता हंटर की बाड़ी के अंदर डाल देती है अब वो हंटर की बाड़ी यहाँ से नीचे फेकती है और उसकी होप यही है कि इस बार अफोन नहीं तूटेगा और ऐसा होता भी है हम देखते हैं कि बेकी के डैट टावर वाले स्पोर्ट पर पहुँच गए है यहाँ पर कई सारे पुलिस भी है बेकी के डैट को पहले लगता है कि सायद सामने वाली डैट बाड़ी बेकी की ही है लेकिन बेकी दूसरी और एकदम सही सलामत होती है दोनों लोग एक दूसरी से मिलकर बेहत खुस होते हैं बेकी लास्ट में सिर्फ बचती है और इसे के साथ में इस मोवी का यहाँ पर एंड होता है तो दोस्तों यह थी 2022 में हाल ही में रिलीज हुई फॉल मोवी का एक्स्प्लेनेशन उमेद करता हूँ कि आप लोग ने इस मोवी का एक्स्प्लेनेशन को एंड होगा मोवी का एक्स्प्लेनेशन आपको पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करेगा चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो सब्सक्काइब करेगा आज की वीडियो के लबत इतना ही मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाइ जाहिन वंदे मातरम